नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, ये हमने काफ़ी बार सुना है कि किसी व्यक्ति का 12 साल से ज़्यादा किसी अचल संपत्ति पर कब्जा रह जाता है तो वो व्यक्ति उसका स्वामी बन जाता है और इस कॉन्सेप्ट को Adverse Possession कहते हैं। लेकिन Adverse Possession के बारे में लीगल स्थिति क्या है और Adverse Possession को साबित करने के लिए किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, इस बारे में बहुत कम लोगों को पता होता है। लीगल एस्पेक्ट की बात करें तो Adverse Possession की प्ली बहुत technical प्ली है, लेकिन आज के video में हम इसे बहुत ही आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। आपकी किसी ज़मीन पर किसी व्यक्ति ने कब्जा कर रखा हो या आपके द्वारा किसी की ज़मीन पर कब्जा किया हुआ हो, ये video दोनों ही प्रकार के लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी वाला है। कॉन्सेप्ट से संबंधित हर जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है और किसी भी एक चीज़ की कमी के कारण Adverse Possession की प्ली खारिज हो जाती है, इसलिए video को अंत तक ज़रूर देखें। इसके पहले कि हम video को चालू करें, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहें। Adverse Possession की प्ली को ठीक तरह से समझने के लिए video को हम चार भागों में बांटेंगे। पहले भाग में हम बात करेंगे कि Adverse Possession क्या है, किन सिद्धांतों पर आधारित है और इससे संबंधित कानूनी प्रावधान क्या हैं। दूसरे भाग में हम बात करेंगे कि वे कौन सी चीज़ें हैं जिनसे Adverse Possession को साबित किया जा सकता है। तीसरे भाग में बात करेंगे कि क्या कोई ऐसा व्यक्ति जिसका लंबे समय से किसी ज़मीन या संपत्ति पर कब्जा है, खुद को मालिक घोषित करवाने के लिए Adverse Possession की प्ली के आधार पर घोषणा का दावा कर सकता है। और अंत में हम देखेंगे कि Adverse Possession की प्ली के आधार पर लाए गए दावे में किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Adverse Possession के सिद्धांत की शुरुआत इंडिया में 1907 से हुई थी, जो तीन सिद्धांतों पर आधारित थी। इनमें से पहला सिद्धांत ये था कि किसी भी अचल संपत्ति के स्वामित्व के बारे में ज़्यादा दिनों तक डाउट नहीं रहना चाहिए। दूसरा यह है कि ऐसा व्यक्ति जो किसी अचल संपत्ति पर कब्जा बनाए हुए है और उसकी सार संभाल देखभाल करता है, उसे ही संपत्ति का स्वामी माना जाना चाहिए, बजाय ऐसे व्यक्ति के जिसके द्वारा संपत्ति को खरीद करने के बाद उसे छोड़ दिया गया है। और तीसरा सिद्धांत यह है कि ऐसा व्यक्ति जो लंबे समय तक किसी संपत्ति को ऐसे ही छोड़ देता है और उसकी सार संभाल नहीं करता है, उसके बारे में यह मानना चाहिए कि उस व्यक्ति के द्वारा उस संपत्ति पर अपने अधिकारों को त्याग दिया गया है। Adverse Possession के संबंध में कानूनी प्रावधान की बात करें तो भारत में ऐसा कोई भी कानूनी प्रावधान मौजूद नहीं है जिसमें Adverse Possession के अधिकार को परिभाषित किया गया हो। लेकिन limitation act में इस बारे में प्रावधान दिया गया है कि यदि कोई व्यक्ति जो किसी संपत्ति का कब्जा रखने के लिए अधिकृत है और वह व्यक्ति उस संपत्ति पर कब्जा खोने के बाद 12 वर्षों तक कब्जा वापस प्राप्त करने के लिए दावा नहीं करता है, तो इसके बाद वह कब्जा प्राप्ति के लिए दावा पेश नहीं कर सकेगा। और इसी तरह लिमिटेशन एक्ट में ही सेक्शन 27 में यह भी लिखा गया है कि कोई व्यक्ति जो किसी संपत्ति का कब्जा प्राप्त करने का अधिकारी है लेकिन ऐसी लिमिटेशन के भीतर वह दावा नहीं लाता है, तो यह माना जाएगा कि उस संपत्ति से संबंधित उस व्यक्ति के अधिकार समाप्त हो गए हैं। लिमिटेशन एक्ट के ये दोनों प्रावधान ही Adverse Possession के सिद्धांत को जन्म देते हैं और ऐसे व्यक्ति को मालिक बना देते हैं जो व्यक्ति ऐसी अचल संपत्ति पर कब्जा किए हुए है। और यदि कब्जा की हुई अचल संपत्ति सरकारी है तो इसमें 12 वर्षों की बजाय अवधि 30 वर्ष हो जाती है। यानी किसी भी प्राइवेट लैंड पर 12 साल तक कब्जा रखने पे Adverse Possession मिलता है और वहीं अगर सरकारी संपत्ति हो तो उस पर 30 सालों तक कब्जा रखने पर Adverse Possession प्राप्त होता है। अब दूसरे भाग में हम बात करेंगे उन चीज़ों के बारे में जिनसे Adverse Possession साबित होता है। Adverse Possession के लिए कब्जाधारी को यह साबित करना होता है कि उसका पोजेशन शांतिपूर्ण है, सर्वविदित है और लगातार है। शांतिपूर्ण पोजेशन से मतलब है कि उसके द्वारा जब उस जमीन पर कब्जा किया गया था तब किसी भी व्यक्ति के द्वारा बाधित बाधाकारित नहीं की गई थी और उसके बाद भी अब तक यानी 12 साल से ज़्यादा की अवधि तक उसके पोजेशन को किसी भी व्यक्ति के द्वारा डिस्टर्ब नहीं किया गया है। इसी तरह उसका कब्जा सभी के ध्यान में होना चाहिए और लगातार होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक व्यक्ति ने किसी अचल संपत्ति पर कब्जा किया, चार साल तक कब्जा रखा और फिर उससे कब्जा वापस ले लिया गया और फिर वापस उस व्यक्ति के द्वारा कब्जा किया गया और फिर चार पाँच साल तक कब्जा रखा गया। तो इस तरह से टुकड़ों में कब्जा रखने वाला व्यक्ति Adverse Possession का दावा नहीं कर सकता, बल्कि ऐसा पोजेशन लगातार होना जरूरी है। इसके अलावा दूसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ऐसे व्यक्ति के कब्जे का ज्ञान असल मालिक को होना जरूरी है। अगर असल मालिक को ऐसे कब्जाधारी आदमी के कब्जे का ज्ञान नहीं है तो भले ही कब्जा कितने ही वर्षों पुराना हो जाए, Adverse Possession की श्रेणी में नहीं आता। अब हम बात करते हैं कि ऐसा व्यक्ति जिसके द्वारा 12 साल से ज़्यादा किसी संपत्ति पर कब्जा बनाए हुए रखा गया है, तो क्या वह आदमी कोर्ट में जाकर अपने अधिकारों की घोषणा करवा सकता है? देखिए, Adverse Possession की प्ली को पैसिव राइट माना गया है, इसीलिए पहले धारणा Adverse Possession की प्ली लाने वाले व्यक्ति के खिलाफ और असल मालिक के पक्ष में होती थी।
यही कारण था कि ज़्यादातर केसेज में डिसीजन असल मालिक के फेवर में दिया जाता था और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह सिद्धांत भी प्रतिपादित किया गया था कि Adverse Possession की प्ली को डिफेंस के लिए काम में लिया जा सकता है, लेकिन इस प्ली के आधार पर खुद को मालिक होने के लिए घोषणा का दावा पेश नहीं किया जा सकता। लेकिन हाल ही में 2019 में जस्टिस अरुण मिश्रा के द्वारा यह सिद्धांत दिया गया है कि कानून में ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है जो Adverse Possession के आधार पर घोषणात्मक दावा लाने में रोक लगाता हो। इसीलिए जस्टिस अरुण मिश्रा के द्वारा अपने निर्णय में यह माना गया कि जिस व्यक्ति का लंबे समय से Adverse Possession किसी अचल संपत्ति पर है, वह Adverse Possession के आधार पर खुद को मालिक होने की घोषणा के लिए दावा कोर्ट में पेश कर सकता है। तो कानून की मौजूदा स्थिति यह है कि वर्तमान में घोषणात्मक दावा Adverse Possession रखने वाले व्यक्ति के द्वारा कोर्ट में लाया जा सकता है। अब चौथे भाग में हम सबसे महत्वपूर्ण बात पर ध्यान देंगे कि किसी दावे में यदि किसी व्यक्ति के द्वारा Adverse Possession की प्ली ली गई है तो उसे क्या-क्या साबित करना होगा और क्या-क्या ध्यान रखा जाना चाहिए। सबसे पहली और ध्यान रखने लायक बात यह है कि जो व्यक्ति Adverse Possession के आधार पर खुद को मालिक होना बता रहा है, Adverse Possession को साबित करने का भार भी उसी व्यक्ति पर होता है। दूसरी बात यह है कि ऐसे व्यक्ति को ऐसी स्पेसिफिक तारीख बतानी पड़ती है जिस तारीख को उस व्यक्ति के द्वारा उस संपत्ति पर कब्जा किया गया था, और वह तारीख भी बतानी पड़ती है जिस तारीख को उसके असल स्वामी को उस व्यक्ति के कब्जे के बारे में पता चल गया, लेकिन असल स्वामी के द्वारा कोई भी कार्यवाही कब्जाधारी व्यक्ति के खिलाफ नहीं की गई है। यानी कि कब्जा करने की और असल मालिक को कब्जे के बारे में पता चलने की दोनों ही तारीख स्पेसिफिक रूप से लिखनी और साबित करनी पड़ती है। Adverse Possession की प्ली लेने वाले व्यक्ति को यह भी साबित करना पड़ता है कि उसका कब्जा लगातार 12 वर्षों से अधिक के समय से चला आ रहा है और उसके असल स्वामी के द्वारा उसके कब्जे को हटाने के लिए कोई भी प्रयास नहीं किया गया है। Adverse Possession की प्ली लेने वाले व्यक्ति को जो बात साबित करनी पड़ती है उनमें से तीसरी यह है कि उसका कब्जा लगातार चला आ रहा है और सभी को उसके कब्जे के बारे में पता है और वह 12 वर्ष से भी अधिक समय से शांतिपूर्वक उस अचल संपत्ति का उपयोग करता आ रहा है। ऐसी सारी बातें यदि Adverse Possession की प्ली लाने वाला व्यक्ति कोर्ट में साबित नहीं कर पाता है तो Adverse Possession को साबित हुआ नहीं माना जाता है और फैसला असल मालिक के फेवर में दिया जाता है। इस तरह से हमने Adverse Possession की प्ली को बहुत ही आसान भाषा में समझा। ऐसी ही उपयोगी कानूनी जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले video में।